हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है और आज मैराथन क्लास होने वाला है। चलिए टाइम पास नहीं करेंगे। पहला क्वेश्चन है मार्कोनिकॉफ। मार्कोनिकॉफ का ये नियम है बच्चों कि हैलोजन अम्ल का द्विबंधित कार्बनिक यौगिक से जब योग होता है, देखिए हम सीधे सुपर फास्ट रिवीजन करेंगे, टाइम पास नहीं। द्विबंधित कार्बनिक यौगिक मतलब जैसे हमारे पास एल्कीन है, ठीक है, ये आपका क्या है बच्चों, एल्कीन है, द्विबंध कार्बनिक यौगिक है। इसमें हैलोजन अम्ल का योग होता है। किसका? हैलोजन अम्ल। जैसे मान लीजिए एच सी एल ले लें या एच बी आर ले लें, जो भी लेना है, तो आपका ऋणात्मक भाग उस कार्बन से जुड़ता है जहां पर हाइड्रोजन की संख्या कम होती है। मतलब एच सी एल का जो ऋणात्मक भाग है यहां पे जुड़ेगा जहां पर हाइड्रोजन की संख्या कम होगी। यही आपका मार्कोनिकॉफ का नियम है, बिल्कुल सिंपल, कि जब हैलोजन अम्ल का द्विबंधित कार्बनिक यौगिक से योग होता है तो हैलोजन अम्ल का ऋणात्मक भाग द्विबंधित कार्बन के उस भाग पर जुड़ेगा जहां पर हाइड्रोजन की संख्या कम होती है। तो यहां पर आप Cl जोड़ दो, H है ही है बच्चों, और आपका H यहां पे जुड़ जाएगा। ये लो कंप्लीट। यही है मार्कोनिकॉफ का नियम। एक मिनट में एक अभिक्रिया समझोगे, टाइम पास की बात यहां पे नहीं है, एकदम सुपर फास्ट रिवीजन। तो ये बच्चा आपका हो गया क्या, मार्कोनिकॉफ का नियम, कि जब हैलोजन अम्ल की क्रिया द्विबंधित कार्बनिक यौगिक से होता है तो ऋणात्मक भाग उस कार्बन पर जुड़ता है जहां पर हाइड्रोजन की संख्या कम है, और तो फिर आपका धनात्मक भाग यहां पर जुड़ जाएगा। सिंपल है कि एक भाग पर ऋणात्मक तो दूसरे भाग पर आपका धनात्मक भाग जुड़ जाता है। दूसरा अभिक्रिया बच्चों हुंसडीकर अभिक्रिया। हुंसडीकर अभिक्रिया जो होती है वो आपके वसी अम्ल के सिल्वर लवण से होती है। वसी अम्ल का सिल्वर लवण है क्या, जैसे मान लीजिए सी ओ ओ एच है तो ये आपका बसी अम्ल है। क्या बच्चों, बसी अम्ल है। अब यहां पर यदि H हटा दिया जाए, H हटा दिया जाए, जब H हटाते हैं बच्चों तो आर सी ओ ओ हो जाता है, ठीक है। अब यहां पर यदि Ag जोड़ दिए तो सिल्वर का लवण बन गया। सबसे पहली बात, कहानी को समझेंगे तब आप चीज समझ पाएंगे बच्चों, क्योंकि एक लंबा लेक्चर लेकर आया हूं और जो बच्चा बीच में सोचेगा कि रोने गाने से बनेगा काम, कुछ भी नहीं होने वाला। समझने की कोशिश करिए। ये हमारा कार्बोक्सिलिक अम्ल है। क्या बच्चों, कार्बोक्सिलिक अम्ल। यहां से H हमने हटा दिया और H की जगह Ag जोड़ दिया तो ये हमारा हो गया लवण। किसका, सिल्वर का लवण। हम यहाँ पे कार्बोक्सिलिक अम्ल के सिल्वर लवण को कार्बन टेट्राक्लोराइड की उपस्थिति पर क्लोरीन या ब्रोमीन से क्रिया कराते हैं। किससे, ब्रोमीन से। किसके उपस्थिति पे, कार्बन टेट्राक्लोराइड की उपस्थिति में। तो Ag जो है Br को ले जाएगा, तो यहां से उठा ले जाऊंगा, ठीक है। <laughs> Ag जो है Br को ले जाएगा बच्चों, तो AgBr अलग हो गया, ठीक है। और आपका जो COO है वो CO2 बना लेगा। तो यहां पर मैं फिर से बना देता हूं R, और यहां पे एक Br इसके साथ जुड़ जाएगा और CO2 अलग हो जाएगा और AgBr बना लेगा। सिंपल है, रिएक्शन बहुत सिंपल है, ठीक है। कहीं ना कहीं जब बसी अम्ल के सिल्वर लवण में कार्बन टेट्राफ्लोराइड की उपस्थिति में, है ना, क्लोरीन या ब्रोमीन की क्रिया कराई जाती है। किससे, चाहे क्लोरीन की क्रिया करा दो चाहे ब्रोमीन की क्रिया करा दो, तो Br आएगा, Ag को उठा के ले जाएगा तो AgBr बना लेगा। और हमारे ये हेलो एल्केन बनाने की विधि है, सिंपल है। हुंसडीकर जो अभिक्रिया है हेलो एल्केन बनाने की विधि है।
तो यहां पर हेलोएल्केन ही बनेगा, ठीक है। तो आर बी आर बन गया। सिंपल है कि जब सिल्वर, अ, बसी अम्लों के सिल्वर लवण को सी सी एल फोर बिलियन में ब्रोमीन या क्लोरीन के साथ क्रिया कराते हैं तो एल्किल हैलाइड मिलता है। यही हमारा हुंसटीकर अपक्रिया है। ज्यादा हम नहीं चलेंगे क्योंकि यहाँ पे आर के जगह आप सी एच थ्री जोड़ेंगे तो भी वही चीज मिलेगा, आर के जगह सी टू एच फाइव जोड़ेंगे तो भी वही चीज मिलेगा, मतलब कहीं ना कहीं हमारा एक उत्पाद ही बनेगा। हम नाम वाले रिएक्शन का सुपर फास्ट रिवीजन कर रहे हैं बच्चों, ठीक है। आगे चलते हैं। यहां क्लियर है ना कि सिल्वर लवण लेंगे किसका, बसी अम्ल का। बसी अम्ल होता है R C O H, H हटाकर एजी जोड़ दिया तो बन गया आपका सिल्वर लवण। ब्रोमीन से क्रिया कराया तो ब्रोमीन एक एजी को ले गया, ठीक है, सी ओ टू अलग हो गया और आपका एल्किल हैलाइड बन गया, ठीक, कोई दिक्कत। चलिए विलियमसन संश्लेषण अभिक्रिया, सुपर फास्ट रिवीजन चलेगा बच्चों, इसलिए आप सोचोगे कि हम है ना बहुत धीरे धीरे करके बताएं, तो इसके लिए आपको वीडियोज मिल जाएंगे हमारे चैनल पे, Shiv Coaching Classes के नाम से आप जाएंगे, सर्च करेंगे, आसानी से कोई भी टॉपिक आप देख सकते हैं। विलियमसन संश्लेषण में होता क्या है कि सोडियम एल्काक्साइड के साथ क्रिया कराते हैं। सोडियम एल्काक्साइड का सूत्र क्या है, सोडियम एल्का, सोडियम Na होता है, आर एल्का ऑक्साइड, आर ओ एन ए, तो ये आपका हो गया सोडियम एल्क ऑक्साइड, सोडियम एल्क ऑक्साइड, तो आर एन ए। इसकी क्रिया एल्किल हैलाइड से कराते हैं, आर एक्स से कराते हैं, ये आपका एल्किल हैलाइड। तो ये एन ए जो है एक्स के साथ क्रिया कर लेता है और ईथर बनाता है बच्चों। आर है, यहां मान लीजिए आर डैश कर लेते हैं तो ओ आपका आर डैश बना लिया और एन ए एक्स अलग हो गया। सिंपल है कि जब एल्किल हैलाइड, जब एल्किल हैलाइड की क्रिया हम किससे कराते हैं, सोडियम एल्काक्साइड से, तो ईथर बनता है। तो इसको आप दो बार पढ़ते हो, एक तो आप यहां पर एल्किल हैलाइड की रासायनिक अभिक्रिया में, दूसरा जो आपका ईथर बनाने की अभिक्रिया में, तो वही चीज होता है। इसके जगह एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे हम यहाँ पे C two H five O N A जोड़ देंगे। इसका नाम बताओ, सोडियम एथॉक्साइड है क्या बच्चों, सोडियम एथॉक्साइड। इसकी क्रिया C H three C L से करा दो तो एन ए सी एल अलग हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एन ए सी एल अलग हो जाएगा और ईथर बनाएगा बच्चों, एथिल मेथिल ईथर, ठीक है। ये हो जाएगा आपका सी एच थ्री, एक ऑक्सीजन ही है ही है और सी टू एच फाइव, चाहे इसको इधर चाहे इसको इधर लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक, क्लियर है। तो यहां पर हम विलियमसन संश्लेषण अभिक्रिया पढ़ते हैं, एक तो ईथर बनाने की विधि में, दूसरा एल्किल हैलाइड की रासायनिक अभिक्रिया में। जब सोडियम एल्काक्साइड का एल्किल हैलाइड से क्रिया कराते हैं तो ईथर बन जाता है, ठीक। बाकी आप आर की जगह कोई भी एल्किल ग्रुप जोड़ सकते हो बच्चों। चलिए रिवीजन में अगला देखते हैं बोटज अभिक्रिया। बोटज अभिक्रिया, बोटज फिटिंग और फिटिंग अभिक्रिया, तीनों अभिक्रिया सेम होता है। देखिएगा बोटज अभिक्रिया में दोनों एल्किल हैलाइड लेते हैं, बोटज फिटिंग में एक एल्किल हैलाइड और एक एरिल हैलाइड लेते हैं, और फिटिंग अभिक्रिया में तीनों हम एरिल हैलाइड लेते हैं, ठीक है। तीनों अभिक्रिया क्लियर।
फिर से समझो, बूटज अपक्रिया में यहां पर दो एल्किल हैलाइड लेते हैं, बूटज फिटिंग में एक एल्किल हैलाइड एक एरिल हैलाइड लेते हैं, और जब फिटिंग अपक्रिया की बात आती है बच्चों तो दोनों हम एरिल हैलाइड लेते हैं। देखिएगा यहां पर आपका आर एक्स मतलब एल्किल हैलाइड है, सोडियम के साथ क्रिया कराते हैं शुष्क ईथर के उपस्थिति में, यह भी आपका आर एक्स है। तो यहां पर एन ए एक्स बाहर हो जाता है बच्चों और पैराफिन बनाता है, ये आपका पैराफिन है, टू एन ए एक्स बाहर हो गया। किसके उपस्थिति में होता है? तो शुष्क ईथर की उपस्थिति में होता है। जब एल्किल हैलाइड, जब एल्किल हैलाइड को सोडियम या कॉपर या सिल्वर चूर्ण के साथ शुष्क ईथर की उपस्थिति में गर्म किया जाता है तो पैराफिन बनता है। क्या बनता है? पैराफिन बनता है। अब यहां पर जैसे मैं कह दिया C H three C L है, टू एन ए ले लो बच्चों, ठीक है, यहां भी C H three C L है, तो यहां पर एन ए सी एल क्या होगा, बाहर हो जाएगा, तो यहां पे सी एच थ्री और सी एच थ्री बना लिया, तो ये आपका अलग हो गया और टू एन ए सी एल बाहर हो गया। तो ये पैराफिन मतलब एल्केन, पैराफिन मतलब एल्केन। तो बूटज अपक्रिया में हमने क्या कराया, एल्किल हैलाइड की क्रिया, या तो सोडियम या इसकी जगह कॉपर ले लो, या तो आप इसकी जगह सिल्वर चूर्ण ले लो। एल्किल हैलाइड को हम सिल्वर चूर्ण के साथ, एल्किल हैलाइड को सोडियम के साथ या एल्किल हैलाइड को हम कॉपर के साथ जब शुष्क ईथर की उपस्थिति में गर्म करते हैं, क्या करते हैं बच्चों, गर्म करते हैं, तो हमें मिल जाता है क्या, पैराफिन। क्या मिलता है, पैराफिन मतलब एल्केन। ठीक है, क्लियर। फ्रैंकलैंड में एकदम सिमिलर है। फ्रैंकलैंड में क्या है बच्चों, ये सोडियम की जगह आप जिंक ले लो, जब एल्किल हैलाइड को जिंक चूर्ण के साथ गर्म, गर्म करते हैं तो वही आपका पैराफिन मिलता है, जेड एन एक्स टू बना देगा, बस सिंपल है। सिमिलर अपक्रिया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, कि हमने कहा C H three C L ले लिया हमने, जिंक के साथ इस बार इसको गर्म कराया, बाकी इधर C H three C L ही है बच्चों, तो यहां पर Z N C L two अलग हो जाएगा और पैराफिन बनाएगा, पैराफिन मतलब एल्केन, एक सी एच थ्री यहां पे, एक सी एच थ्री यहां पे है, और Z N C L two अलग हो गया, तो ये आपका पैराफिन बन गया। यहां पर यदि बात करें, ये शुष्क ईथर की उपस्थिति में हो रहा है, किसकी उपस्थिति में बच्चों, शुष्क ईथर की उपस्थिति में। तो बूटज अपक्रिया फ्रैंकलैंड अपक्रिया दोनों सेम है, बस इतना डिफरेंस है कि बूटज अपक्रिया में आपका यहां पर सोडियम था, इसके जगह कॉपर या सिल्वर चूर्ण ले लो, लेकिन यदि आपने जिंक के साथ गर्म करा दिया, जिंक के साथ फ्रैंकलैंड अपक्रिया को जिंक के साथ यदि गर्म कराया बच्चों तो भी पैराफिन ही मिलता है, ठीक है, और फ्रैंकलैंड अपक्रिया कहला जाता है। दोनों के दोनों आपके शुष्क ईथर की उपस्थिति में ही संपन्न होती है। इसके बाद अगला अपक्रिया हमारा हाफमैन अपक्रिया है। हाफमैन अपक्रिया में क्या होता है बच्चों, यहां पर एमीन बनता है। वैसे आप लोग दो बार हाफमैन पढ़ते हो, ये आपका एल्किल हैलाइड है, इससे आप हाफमैन अपक्रिया पढ़ लेते हो, और दूसरा जो है बच्चों एक अमोनिया सॉरी एमीन बनाने की विधि में, एमीन बनाने के भी, भी आप हाफमैन अपक्रिया पढ़ते हो। हाफमैन अपक्रिया में क्या होता है कि एल्किल हैलाइड को अमोनिया के जलीय अथवा एल्कोहली विलयन के साथ एक बंद नली पर गर्म करते हैं। किसके साथ? एल्किल हैलाइड को अमोनिया के साथ जलीय अथवा एल्कोहली विलयन में रख करके एक बंद नली में लेकर के इसको गर्म करते हैं तो हमारा एमीन मिलता है। कई प्रकार से उत्पाद बनता है बच्चों, ठीक है। एमीन, एल्किल हैलाइड का सूत्र सबको पता है सर, मत बताओ, अरे नहीं नहीं बता देते हैं। एल्किल हैलाइड का सूत्र होता है सी एच थ्री आई, ये आपका एल्किल हैलाइड, इसके जगह क्लोरीन ले सकते हो। अब बच्चों यदि हम अमोनिया से क्रिया करा दी, बहुत सिंपल है। देखिए एक आई जो है एच को ले जाएगा तो बचेगा आपका एन एच टू, सही है। तो भाई यहां से उठा है तो यहां पे जुड़ जाएगा और एच आई अलग हो गया। अब ये शांत नहीं रहता, ये जो हाफमैन अभिक्रिया में ना जो प्राथमिक एमीन बनता है वो अकेला शांत नहीं रहता है, बोलता है मैं इतना में आसान नहीं रहूंगा, एक मिश्रित यौगिक बनाएगा। तो ये फिर से अटैक करता है एल्किल हैलाइड के साथ। जैसे आपका C H three N H two है और सी एच थ्री आई, ये आपका एल्किल हैलाइड। तो आई का काम ही है, ये ऋण है, बोला धन को उठा ले जाऊंगा, कहां ले जाऊंगा, डोली में, कहां ले जाऊंगा भाई, तो एन एच। अब थोड़ा यहां पे समझिएगा, थोड़ा समझिएगा, आपका एच आई तो अलग हो गया, लेकिन दो एल्किल ग्रुप बच्चों, इसलिए आप यहां पे होल ट्वाइस कर दो, दो एल्किल ग्रुप हो गए ना, यहां से हाइड्रोजन निकल गया। नाइट्रोजन के पास बंध बनाने की क्षमता होती है तीन, तो यहां पर तीन बंध है ऑलरेडी, दो हाइड्रोजन एक एल्किल ग्रुप से, यहां पर एक हाइड्रोजन दो एल्किल ग्रुप से। ये फिर शांति बना के नहीं रखता है, बोलता है भैया हम और शांत नहीं रहेंगे। बोला क्यों? बोला भाई हम एल्किल हैलाइड से क्रिया करने आए हैं, उसी से दोस्ती बनाएंगे। तो इस बार आई फिर एच को उठा ले जाई, तो फिर उठा ले जाई तो फिर एच आई बाहर हो गई। अब यहां पर सी एच थ्री कितने थे, दो थे ना, अब एक और आ गया तो सी एच थ्री का होल थ्राइस और आपका एन बस बचा। अब इतने में ही शांत नहीं रहता है, बोला अभी भी हम शांत नहीं रहेंगे, अभी भी हम शांत नहीं रहेंगे। बोला क्यों? क्योंकि सी एच थ्री आई के पास आए। अब आई क्या करेगा, आई के पास तो है ही नहीं कि हाइड्रोजन यहां से ले जाए, तो एक काम करेंगे कि सी एच थ्री का होल फोर हो जाएगा, नाइट्रोजन पर प्लस चार्ज और आयोडीन पर ऋण चार्ज। क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन एक इलेक्ट्रॉन दे देगा और चार बंध इधर बना लेगा। नाइट्रोजन के पास टोटल क्षमता कितना होता है, तीन बंध बनाने की। लेकिन आकर बोला रुक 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 रुक, मेरे घर में एक और एक्स्ट्रा कुर्सी है, उसमें जो बैठा व्यक्ति उसको उठाकर फेंक। तो भाई यहां पर नाइट्रोजन टोटल चार बंध बनाया है, क्यों? क्योंकि अंदर और एक इलेक्ट्रॉन को फेंक दिया है और ये इलेक्ट्रॉन आई को दे दिया है। ये प्रोसेस है लगातार, एक लंबी प्रोसेस है कि जब एल्किल हैलाइड को हम अमोनिया के साथ एक जलीय अल्कोहली विलयन में अमोनिया के साथ एक बंद नली में लगभग 100 डिग्री सेल्सियस ताप पर गर्म करते हैं, तो विभिन्न प्रकार के हमारे पास एमीन या चतुष्क लवण का मिश्रण प्राप्त होता है। उम्मीद करता हूं आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, तैयारी करते चलो। आप लोगों को बच्चों विधिवत तैयारी कराने का जिम्मेदारी हमारी है, तो क्यों ना भाई यार आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो। इसके बाद अगला अभिक्रिया है बच्चों फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया, जो हमारा एल्किल हैलाइड का ही है। अभी एल्किल हैलाइड की कहानी चल रही ना, तो एल्किल हैलाइड की अभिक्रिया तो पढ़ना ही पड़ेगा। तो एल्किल हैलाइड की अभिक्रिया में फ्रीडल क्राफ्ट में होता क्या है कि फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया जहां भी मिले निर्जल A L C L three की उपस्थिति में होता है। जब भी आपको रीमर टीमैन अभिक्रिया मिले तो समझ लो एन ए ओ एच के ही उपस्थिति में क्रिया होगी। रीमर टीमैन अभिक्रिया कहीं पे मिले आप लोग समझ जाना कि एन ए ओ एच इसमें क्षार रहेगा, ठीक है। कार्बिल अमीन मिले तो समझ जाना के ओ एच रहेगा ही, क्लोरोफॉर्म। रीमर टीमैन और क्लोरोफॉर्म एक दूसरे के नात रिश्तेदार कहलाते हैं, इसलिए रीमर टीमैन क्लोरोफॉर्म की उपस्थिति में क्रिया होती है, है ना। कार्बिल एमीन भी लगभग क्लोरोफॉर्म के साथ ही होती है। और फ्रीडल क्राफ्ट तो भैया निर्जल A L C L three, इसको कोई नहीं रोक सकता है। तो जब निर्जल, जैसे हमारे पास ये है एल्किल हैलाइड, एल्किल हैलाइड को हम बेंजीन से क्रिया कराते हैं तो टालुइन बनता है। वहीं पे बच्चों आप यदि OH होता तो यहाँ पे अर्थो आ, मतलब यहाँ पे मेथिल अर्थो मतलब अर्थो पोजीशन पर आपका OH जुड़ जाता तो अर्थो हाइड्रोक्सी टालुइन बन जाता, ये चीज होता है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे OH जुड़ जाता तो अर्थो हाइड्रोक्सी टालुइन कहला जाता। तो ये अलग प्रोसेस है कि फिनाल का भी आप फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया पढ़ते हो। तो फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया हमेशा निर्जल A L C L three की उपस्थिति में होता है। तो जैसे मान लीजिए बेंजीन के साथ क्रिया कराते हैं, ये हमारा बेंजीन है, सिंपल है, इसकी क्रिया C H three C L से कराते हैं। तो देखो बच्चों, हर एक, हर एक कार्बन के पास हाइड्रोजन होता है, तो ये उठा ले जाऊंगा तुझे मैं डोली से, Cl जो आता है हाइड्रोजन से करता है विनती, भैया तेरे साथ ही क्रिया करना है। बोले ठीक है यार आ जाओ, मुझे भी जरूरत है धन की। भाई ऋण वाला क्या सोचेगा, धन की जरूरत है, धन वाला क्या सोचेगा, ऋण की जरूरत है। दोनों एक दूसरे से कॉम्बिनेशन कर लिए। अब कॉम्बिनेशन कैसे करें, पढ़ाई के साथ, दूसरा दिमाग नहीं लगाना यार, ठीक है। ये HCl हो गया, तो ये हमारा कहला गया फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया। सिंपल है यार, कुछ भी नहीं है। यदि यहां पर OH होता, OH होता तो यहां से H निकल करके CH3 जोड़ देते। यही प्रोसेस है फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया में कि एल्किल हैलाइड की क्रिया निर्जल एल्यूमिनियम क्लोराइड की उपस्थिति में बेंजीन से कराते हैं तो आपका टालुइन बनता है। क्या बनता है बच्चों, टालुइन, ठीक है। और ज्यादा थोड़ा मात्रा में देखो तो ये अल्प मात्रा में और कुछ देर तक और होगे तो आर्थोक्लोरोटालुइन और पैराक्लोरोटालुइन भी बना देता है, ठीक है। ये क्लोरोबेंजीन लिया हमने, ये आपका सिर्फ बेंजीन था, ये आपका क्लोरोबेंजीन था, दोनों ही फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया है। बोलो सर कैसे कह सकते हो, अरे भाई ये आपका एल्किल हैलाइड था, ये आपने बेंजीन के साथ क्रिया करा दी, वही एल्किल हैलाइड को क्लोरोबेंजीन से क्रिया करा दी तो आर्थोक्लोरोटालुइन बना लिया, ये पैराक्लोरोटालुइन बना लिया, बाकी कुछ है नहीं, इसमें कुछ है ही नहीं भाई। तो इसी के आगे हम बढ़ते हैं कार्बिल एमीन अपक्रिया पर। कार्बिल एमीन अपक्रिया भी आप ट्वेल्थ क्लास में दो बार पढ़ते हैं, एक तो क्लोरोफॉर्म की रासायनिक अपक्रिया में और दूसरा आप पढ़ते हो एमीन की रासायनिक अपक्रिया में, दोनों चीज कार्बिल एमीन में, ठीक है। और कार्बिल एमीन में आप सबको पता होगा आइसोसाइनाइड बनता है। क्या बच्चों, आइसोसाइनाइड, दुर्गंध विषैला पदार्थ आइसोसाइनाइड बनता है। तो कार्बिल एमीन भी क्षारीय माध्यम में होता है, क्लोरोफॉर्म के साथ क्रिया कराते हैं किसी भी हम एमीन के साथ। देखिए यहां पर हमारा है क्लोरोफॉर्म को प्राथमिक एमीन तथा एल्कोहल। अब प्राथमिक एमीन का तात्पर्य यह है कि चाहे से हमारा ये एनिलीन है, इसके जगह हम सी एच थ्री भी जोड़ सकते थे, ठीक है, बुक में मिल जाएगा। नहीं बोल दो सर सी सिक्स एच फाइव है, हमारे टीचर तो सी टू एच फाइव जोड़कर बताए थे। अरे कोई बात नहीं भाई, हम ये बोल रहे हैं प्राथमिक एमीन ले लिए, जैसे C six H five N H two, इसका नाम है एनिलीन, इसका नाम बच्चों एनिलीन। क्या है? एनिलीन। क्लोरोफॉर्म के साथ C H C L three, क्षारीय माध्यम में के ओ एच। अब यहां पे एक लॉजिक है, ये तीन क्लोरीन है ना, ये ऋण है, ये धन को उठाएगा, उठा ले जाऊंगा, लेकिन बोला हम तीन है तो बोला हम तुमको तीन को ले जाएंगे, इसलिए तीन का गुणा कर दिए। समझ गए यहां पर? अच्छा सर और क्या होगा, तो तीन के सी एल तो बाहर ही हो गए, है ना, और ये OH है, ये H है, तो H2O भी बाहर होगा। कितना H2O? तीन ऑक्सीजन है तो तीन का गुणा कर दिए। आप क्या बचेगा सर? सी सिक्स एच फाइव आपका बचेगा N और ये आपका C है, C, दो बंध बनता है और एक उपसहसंयोजी बंध बनता है। यही आपका फेनिल आइसोसाइनाइड है। क्या है? फेनिल आइसोसाइनाइड है। तो तरीका, तरीका ये आप यहां पर रिवीजन करने आए हो ना, तो तरीके से पढ़ो, तरीके से पढ़ोगे ना यार तो तरीके से नंबर मिलेगा। तो देखो हमने कहा, कहा भैया क्लोरोफॉर्म को प्राथमिक एमीन तथा एल्कोहलिक KOH विलयन के साथ गर्म किया तो दुर्गंध युक्त हमें विषैला पदार्थ फेनिल आइसोसाइनाइड प्राप्त हुआ। इसे ही बोलते हैं हम कार्बिल एमीन। यदि यहां पर सी टू एच फाइव जोड़ोगे तो यहां पर सी टू एच फाइव आएगा, ध्यान रखना। जैसे एमीन वाले चैप्टर में पढ़ते हैं ना, तो यहां पे बोले सर यहां तो हमने नहीं पढ़ा फेनिल वाला भाग, तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। रीमर टीमैन अपक्रिया मिलता जुलता आगे चलते हैं। देखो इसको भी दो बार पढ़ोगे रीमर टीमैन, एक आप यहां पे क्लोरोफॉर्म में, एक आप फिनाल में। तो जब क्लोरोफॉर्म को सांद्र क्षार, क्लोरोफॉर्म को सांद्र क्षार तथा फिनाल के साथ 60 से 70 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं तो अर्थोसैलिसिल एल्डिहाइड बनता है बच्चों। क्या बनता है? अर्थोसैलिसिल एल्डिहाइड, ठीक है, ये अर्थोसैलिसिल एल्डिहाइड है, सिंपल है। कुछ चीजें भाई आपको माइंड में फीड करके रखना होगा, याद करके रखना होगा। ये चीजें हम आपको बार-बार समझा रहे हैं, लेकिन ये आपके प्रैक्टिस के ऊपर है। प्रैक्टिस आपको करना है, समझाने का काम हमारा है, शिव सर का है, और प्रैक्टिस आपका है। तो रीमर टीमैन अपक्रिया करा रहे हैं, देखिएगा यहां भी सेम प्रोसेस है, थोड़ा आप समझिएगा। यहां पे आपका OH है, ठीक है। हमने कहा क्लोरोफॉर्म, बोले सर NaOH के साथ क्रिया करा रहे हो, कितने NaOH लेंगे? तो वही क्लोरीन जैसे अभी कार्बिल एमीन के साथ बोला तीन है हमारे पास, तीन सोडियम को हम उठाएंगे, तो बोले ठीक है यार चलो अच्छी बात है। ये आपका OH में कोई परिवर्तन नहीं होता बच्चों, इसमें OH में कोई परिवर्तन नहीं रहता, ठीक है। अब ये जो NaCl है वो बाहर हो गया, अभी समझिएगा तीन NaCl, और जो OH है वो H2O में बाहर हो गया, लेकिन ये जो CH है ना, तो इस CH के साथ जुड़ता है और O बनाता है। ये आपका अर्थोसैलिसिल एल्डिहाइड बना लिया, अर्थोसैलिसिल एल्डिहाइड, ये सिंपल है, अर्थोसैलिसिल एल्डिहाइड बना लिया। और H2O की संख्या कितनी होगी, एक ऑक्सीजन यहां जुड़ गया, दो ऑक्सीजन यहां पे, तो टू एच टू ओ बना लिया, ठीक। तो क्लोरोफॉर्म को सांद्र क्षार तथा फिनाल के साथ 60 से 70 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करते हैं तो अर्थोसैलिसिल एल्डिहाइड बनता है। यही रीमर टीमैन अपक्रिया है।
अगला अभिक्रिया पढ़ेंगे बच्चों, गाटरमान अपक्रिया और गाटरमान कोच अपक्रिया, दोनों एक साथ पढ़ेंगे, ठीक है, दोनों एक साथ। अब यहां पर आपको थोड़ा यह समझना है गाटरमान गाटरमोज, इसकी क्रिया विधि आपको समझाएंगे तो लंबा हो जाएगा। इसके पहले हमने आपको बताया कि वीडियोस दिया है, हम सेपरेट दिए हैं, गाटरमान अपक्रिया का एक अलग से वीडियो है, गाटरमान कोच अपक्रिया का एक अलग से वीडियो है, तो क्यों ना आप लोग इन्हें जाकर के देख लो, क्यों ना जाकर के एक बार चैनल पर जाओ और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और फिर टेलीग्राम में आप लोग जुड़ जाओ भाई साहब, डिस्क्रिप्शन पे लिंक सारी चीजें का मिल जाती है। और आप लोगों को बता दूं कि इसका अलग से प्लेलिस्ट बना है इंपॉर्टेंट रिएक्शन का, तो क्यों ना जाकर के उसे पूरा अच्छे तरीके से सीख लो। अब देखिए गाटरमान और गाटरमान कोच दोनों सेम क्रिया है। यहां पर आप लेते हो गाटरमान कोच में, यहां पर आपका CO plus यानी कार्बन मोनोऑक्साइड और HCl का मिश्रण लिया जाता है, और यहां पर HCN और HCl का मिश्रण लिया जाता है। यहां पर आपका क्या बनता है बच्चों, यहां पर बेंजीन की क्रिया कराते हैं तो एल्डिहाइड मिलता है, ये आपका आर्थोहाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड मिलता है जिसे हम सैलिसिल एल्डिहाइड कहते हैं। सेम प्रोसेस है, सेम प्रोसेस है, बस सिंपल आप तरीका समझो कि यहां भी एल्डिहाइड बन रहा होता है, यहां भी एल्डिहाइड बन रहा होता है। ज्यादा मैं यहां पे को कुछ नहीं कहूंगा, ये पूरा क्रिया विधि मैं आपको सोचूं समझाऊं तो ये क्रिया विधि यहां पे समझाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि एग्जाम पास में है और सिर्फ और सिर्फ हम यहां पर मुद्दे की बात करते हैं कि जब बेंजीन की क्रिया, देखिए जरा दोनों में AlCl3, ये बेंजीन है, CO plus HCl के मिश्रण से क्रिया कराते हैं तो बेंजल्डिहाइड मिलता है, बस सिंपल है और कुछ नहीं। क्या मिलता है, बेंजल्डिहाइड। यही हमारा गाटरमान अपक्रिया है, गाटरमान कोच सॉरी, ठीक है, AlCl3 की उपस्थिति में होता है, ठीक है, निर्जल AlCl3 की उपस्थिति, जैसे फ्रीडल क्राफ्ट AlCl3 की उपस्थिति में होता है ना, ऐसे ये भी होता है। हमने बेंजीन की क्रिया करा दी किससे, CO plus HCl के मिश्रण से। पहले ये आपस में मिश्रित यौगिक बनाता है, फिर जाकर अटैक करता है, तो ये आपका गाटरमान कोच अपक्रिया हो गया बच्चों, ठीक है। और गाटरमान अपक्रिया में भी सिंपल है, वही चीज है। गाटरमान में क्या है कि आपका बस इसमें क्या था, इसमें कुछ नहीं, इसमें मान लीजिए OH था, कुछ भी नहीं है, OH है, इसमें HCN और HCl का मिश्रण लेते हैं, फिर आपका आपका कुछ नहीं, मान लीजिए आपका ये यहाँ पे OH है तो OH रहने दो, इसके अर्थो पोजीशन पर CHO जुड़ जाता है और कुछ नहीं होता है, ठीक। अब जैसे मान लीजिए आप जैसे यहां पर फिनाल लिए हैं, ठीक है, तो फिनाल वाला आया, बेंजीन से कराओगे तो ये आपका एल्डिहाइड बनेगा, दोनों सेम है, बस हम गाटरमान अभिक्रिया में HCN plus HCl लेते हैं और बच्चों गाटरमान कोच में CO plus HCl लेते हैं, ठीक है, तो इसमें कोई परेशानी नहीं है। अगला नंबर हमारा रोजनमुंड अपक्रिया। रोजनमुंड अपक्रिया में क्या होता है कि अपन क्या करते हैं, एस्टिल क्लोराइड के साथ, ये हमारा बेंजोइल क्लोराइड या एस्टिल क्लोराइड ले लो, कि सल्फर तथा क्यूनोलिन से विषयुक्त किया गया उत्प्रेरक पैलेडियम BaSO4, इसका आपका मान लीजिए कभी-कभी ऑब्जेक्टिव में पूछ दिया जाता है बच्चों कि पीडी तथा BaSO4 benzoyl chloride का हाइड्रो, हाइड्रोजन द्वारा अपचयन कराते हैं तो जिसमें बेंजल्डिहाइड मिलता है, सीधा बेंजल्डिहाइड मिलता है, क्या, बेंजल्डिहाइड, ठीक है। रोजनमुंड हमारा है, रोजनमुंड में क्या है, पैलेडियम BaSO4 आपका उत्प्रेरक का काम करता है, H जुड़ जाता है बस। देखो एक H जो है, यहां से देखो एक H जो है ये बेंजोइल क्लोराइड है, C six H five C O C L, ठीक है, H two द्वारा एच टू द्वारा अपचयन, तो एक सी एल एच को उठा के ले गया तो एच सी एल ले गया बाहर, बचा क्या C six H five C O बचा, तो एच जुड़ गया, ये बेंजिल्डिहाइड बना दिया, खत्म, बेंजिल्डिहाइड बना दिया, ठीक है। तो ये सारी अभिक्रियाएं बच्चों, और जो आ, लास्ट आज का अभिक्रिया है कोल्बे अभिक्रिया, इसे आप लोग जरूर तैयार कर लेना। This is a very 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 important कि जब हम कार्बन डाइऑक्साइड को प्रोवाइड करते हैं, सोडियम फिनॉक्साइड को गर्म करते हैं, ठीक है, तो पहले हमारा एक माध्यमिक यौगिक मिलता है और फिर ये हमारा बेंजोइक अम्ल बनता है, ठीक। तो देखिए जब कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करते हुए सोडियम फिनॉक्साइड को गर्म किया जाता है तब कार्बोक्सीकरण की प्रक्रिया होती है और पैराहाइड्रॉक्सी बेंजोइक अम्ल की सूक्ष्म मात्रा मिलती है, पैराहाइड्रॉक्सी बेंजोइक अम्ल है। और उच्च ताप पर यदि ये बात करें तो ये आपका ऑर्थोहाइड्रॉक्सी बेंजोइक अम्ल, मतलब ये आपका जैसे पैरा पोजीशन का मतलब ये होता है यहाँ पे जुड़ जाए, ये आर्थो पोजीशन है, ये पैरा पोजीशन है, ठीक है, ये आपका आर्थो पोजीशन, सॉरी मैं गलत बता दिया, ये आपका आर्थो, ये आपका मेटा और ये आपका पैरा। देखो ना जब सुपर फास्ट कराते हैं ना तो सारा अभिक्रिया हमारा भी मिक्स हो जाता है, आप लोगों के साथ भी ऐसा होता है, ऐसा नहीं है पूरा मिक्स हो जाता है एकदम खिचड़ी, और वही हो रहा है यहाँ पे। देखो इसमें हुआ क्या कि जब हमने यहाँ पर हम आपको अलग समझाते हैं कि हमारा है सोडियम फिनॉक्साइड, क्या बच्चों सोडियम फिनॉक्साइड, जैसे सोडियम एथॉक्साइड था, सोडियम फिनॉक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड के साथ गर्म किया, ठीक है, तो पहले आपका यहाँ पर एक यौगिक बनता है, जैसे H यहाँ से निकला तो यहाँ पे जुड़ गया, तो यहाँ पे OH बन गया, और यहाँ पर जुड़ा कार्बन, दो ऑक्सीजन है ही है, Na इसके साथ कन्वर्ट हो गया। और अगले स्टेप में क्या होता है, ये H यहाँ से जैसे मान लीजिए अम्लीय माध्यम में जैसे लेते हैं तो इस Cl जो है Na को हटाता है, Cl जो है Na को हटाता है और यहाँ पर जुड़ जाता है COOH, तो ये आर्थो पोजीशन पर जुड़ा है। और जब यही पैरा पोजीशन उच्च ताप पर, ये निम्न ताप पर होता है, और जब यही यहाँ पे जुड़ जाएगा यहाँ पे, तो ये मुख्य उत्पाद होता है। इसके पहले बना होगा कुछ इस प्रकार से यौगिक, कुछ इस प्रकार से C double O N A, ठीक है, इसके पहले ये रहा होगा ये आपका O N A plus C O two, मतलब वही पोजीशन है, ये निम्न ताप पर होता है, ये उच्च ताप पर होता है। तो ये कोल्बे अभिक्रिया है कि कार्बन डाइऑक्साइड सोडियम फिनॉक्साइड के साथ हम गर्म प्रवाहित करते हुए गर्म करते हैं तो कार्बोक्सीकरण की प्रक्रिया के लिए अल्प मात्रा में सैलिसिलिक अम्ल ऑर्थोहाइड्रॉक्सी बेंजोइक अम्ल मिलता है और मुख्य उत्पाद के रूप में यहाँ पर देखिए अल्प मात्रा में आर्थो, सॉरी यहाँ पर बोला है सूक्ष्म मात्रा, पैराहाइड्रॉक्सी बेंजोइक अम्ल सूक्ष्म मात्रा में उच्च ताप पर, और आर्थो वाला जो है ये हमारा अत्यधिक मात्रा में मिलता है। तो ये मेरा मुख्य रूप से यही आपका रिएक्शन है, आप एक रिएक्शन तैयार कर लेंगे तो काफी है। बाकी रिएक्शन एक एक रिएक्शन जैसे इसको आप विधिवत समझना चाहते हो तो हमारे चैनल पे ऑलरेडी पड़े हुए हैं, आप सर्च कर दोगे बच्चों तो मिल जाएगा और तैयारी भी कर सकते हो। फिलहाल आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।